Hi everyone, welcome back to my channel. और आज हम बात करने वाले हैं वर्धमान ओपन यूनिवर्सिटी के बारे में, कोटा ओपन यूनिवर्सिटी। तो यहाँ पे आपका जो टीचिंग experience Certificate है वो आपको किस तरीके से बनवाना है और क्या-क्या उसमें भरना है। और एक चीज़ और बता दूँ कि इस फॉर्मेट के अलावा अगर आपने कोई और फॉर्मेट यूज़ किया तो आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा, वो एक्सेप्टेबल नहीं होगा। तो प्लीज़ रिस्क मत लेना, इसको प्रिंट निकलवाओ, इसको भरो और फॉर्म अप्लाई करने के दौरान इसको आप स्कैन करके अपलोड कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ मैं बता दूँ आपको, इसको आपको क्या करना है, प्रिंट निकलवाना है और इसको एज इट इज़ भर के आपको लेके जाना है, लेके जाना है काउंसलिंग के टाइम पे। एंड जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको इसको अपलोड भी करना होगा। तो क्या-क्या इसमें भरना है, विद्यालय जावक नंबर, एक आपका आउटगोइंग नंबर होता है जो कि आपको स्कूल से मिलता है, और यहाँ पे आपको डेट जिस दिन आप ये बनवा रहे हैं प्रमाणित किया जाता है, यहाँ पे आपका नाम आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपके पापा का नाम आ जाएगा या मम्मी का नाम, और आपके स्कूल का नाम आ जाएगा इधर, और दिनांक कब से, ठीक है, कब से आप लोग पढ़ा रहे हैं से लगातार वर्तमान प्राइमरी शिक्षक सहायक अध्यापक, आप स्थायी परमानेंट हैं या फिर आप टेम्परेरी टीचर हैं या फिर आप प्रोबेशन पे हैं, तो आप जिस पे भी है इन तीनों में से उस पर टिक कर देना है। और आप फर्स्ट टू फिफ्थ के मतलब फर्स्ट टू फिफ्थ में पढ़ा रहे हैं या फिर फर्स्ट टू एट्थ में पढ़ा रहे हैं, जिनमें से भी पढ़ा रहे हैं उस पर टिक कर देना है। और ये वेतन श्रृंखला आपका जो ग्रेड पे है वो आ जाएगा, और यहाँ पे जो आपकी सैलरी है और आपकी जो टोटल ओवरऑल जो सैलरी बनती है पूरे साल की वो आ जाएगी, ठीक है। तो होप ये डाउट क्लियर हो गया। यहाँ पे क्या, कहाँ पर क्या क्या भरना है ये मैंने आपको बता दिया है। अब आगे है निम्नलिखित में से जो भी आपकी संस्था पर लागू हो उसके सामने सही का निशान लगा देना है, और बिल्कुल इंपॉर्टेंट आवश्यक जानकारी आपको यहाँ पे भरनी है। तो पहला है, यह विद्यालय राजकीय विद्यालय है जो राज्य या फिर सरकार के द्वारा संचालित है। अगर आपका विद्यालय ऐसा है तो यहाँ पे आप लोग टिक करेंगे और नहीं है तो आप क्रॉस कर देंगे। दूसरा है, यह विद्यालय गैर राजकीय विद्यालय है जो राज्य या केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त है। अगर ये वाला विद्यालय है तो आप यहाँ पे टिक करेंगे और नहीं है तो क्रॉस कर देंगे। और यहाँ क्रॉस होगा तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे टिक होगा तो दोनों में से कोई एक विद्यालय आपका होगा। और अगर आपका विद्यालय गैर राजकीय विद्यालय है तो मान्यता प्राप्ति का जो वर्ष क्रमांक है वो आपको यहाँ पे नंबर लिखना है और वो किस दिन लिया था आपने, आपके स्कूल वालों ने, यहाँ पे डेट आ जाएगी, ठीक है। और प्रमाणित करता हूँ या करती हूँ कि जो भी आपने यहाँ पे विवरण दिया है, जो भी इन्फॉर्मेशन दी है वो सही है। नाउ नेक्स्ट है, यहाँ पे एक चीज़ बता देती हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा एक डाउट रहता है लोगों को, कैंडिडेट्स को, कि यहाँ भी साइन करवाने और यहाँ भी साइन कराने हैं, ठीक है। तो इसको अभी हम लोग क्लियर करते हैं कि कहाँ साइन कराने हैं। तो यहाँ मैं आपको बता दूँ, पहले आप लोग ये पढ़िए, यहाँ पे क्या लगा हुआ है, स्टार, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार को क्लैरिफाई किया गया है कि गैर राजकीय विद्यालय, ठीक है, जो गैर राजकीय विद्यालय है, अब आपको देखना है कि आपका राजकीय विद्यालय है या गैर राजकीय विद्यालय है, ठीक है।
गैर राजकीय विद्यालय एवं राजस्थान से बाहर के विद्यालय के अभ्यर्थी प्रति हस्ताक्षर करवाएँ, जो काउंटर साइन होते हैं, प्रति हस्ताक्षर मतलब इंग्लिश में काउंटर साइन होते हैं, एवं वे अभ्यर्थी जो स्वयं संस्था प्रधान है वे अपने उच्च अधिकारी से प्रति हस्ताक्षर करवाएँ। तो यहाँ मैं एक चीज़ बता दूँ कि अगर आप राजकीय विद्यालय में पढ़ाते हैं, ठीक है, तो आप लोग यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अपने प्रिंसिपल के साइन करवाएंगे। प्रिंसिपल, संस्था प्रधान, प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल कोई भी हो सकता है, ठीक है, संस्था प्रधान, और यहाँ पे प्रिंसिपल के साइन, प्रिंसिपल के नाम और प्रिंसिपल के हस्ताक्षर और यहाँ पर डेट, ये चार चीज़ें आपको करवानी है, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप गैर राजकीय विद्यालय में पढ़ा रहे हैं और आप राजस्थान से बाहर के हैं, दोनों कंडीशंस हैं, ठीक है, अगर आप राजस्थान में भी हैं और गैर राजकीय विद्यालय में पढ़ा रहे हैं तो आपको जो जिला शिक्षा अधिकारी या फिर उसके समकक्ष अधिकारी से सील करवा, सील लगवानी है, मतलब स्टैंप लगवानी है, साइन कराने हैं, पूरा नाम लिखवाना है, ठीक है। और यहाँ पर जो है वहाँ से एक आउटगोइंग नंबर मिलेगा आपको, वो करवाना है, ठीक है। तो जो राजस्थान के राजकीय विद्यालय में पढ़ा रहे हैं उनको ये वाला जो है, ये वाला, एक सेकेंड, जो ये वाला है जिला शिक्षा अधिकारी वाले साइन, ये नहीं करवाने हैं। लेकिन अगर आप गैर राजकीय विद्यालय में पढ़ा रहे हैं और अगर आप राजस्थान से बाहर के कैंडिडेट हैं तो आपको ये जिला अधिकार वाला, अधिकारी वाला काम करवाना पड़ेगा, ठीक है। तो होप ये साइन वाला आपको क्लियर हो गया है। तो अगर ऐसा है तो आपको ये थोड़ा सा देख लेना, कोई डाउट रहता है तो आप लोग मुझे कमेंट कर देना। अब यहाँ पे कुछ नोट दिए गए हैं, थोड़ा सा मे बी शायद इससे चीज़ें क्लियर हो जाए, तो प्लीज़ आप लोग इसको एक बार सुन लीजिए। और आवेदनकर्ता के लिए आवश्यक है कि वह फॉर्म भरते समय एवं काउंसलिंग के दौरान भी विद्यालय में नियमित रूप से पढ़ा रहा हो तथा पूरी बीएड के दौरान भी अध्यापक रहना चाहिए। तो इससे पिछली वीडियो मैंने जो अपलोड की थी उसमें मैंने बताया था आपको कि अभी आप उस स्कूल में पढ़ा रहे हो और जब तक आप बीएड आपकी पूरी नहीं होगी आप उसी स्कूल में पढ़ाओगे, यहाँ पे इन्होंने ये बोला हुआ है, ठीक है। ओके, नाउ है, नाउ नेक्स्ट है हमारा विश्वविद्यालय को जो भी सूचना चाहिए वो प्रारूप में दी गई है। यदि संकलन प्रारूप में ही हस्ताक्षर नहीं हुए तो विश्वविद्यालय शिक्षक अनुभव प्रमाण पत्र को मतलब अनुपयुक्त मानकर रिजेक्ट कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने जो प्रारूप, प्रारूप मतलब होता है फॉर्मेट, अगर आपने इस फॉर्मेट के बाहर जाके अपनी जुगलबंदी लगाई, अपना फॉर्मेट खुद बना लिया, तो भाई वो एक्सेप्टेबल नहीं होगा। ये मैंने पहले क्लियर कर दिया वीडियो शुरू करने से पहले। थर्ड वन is विवाहित महिला अभ्यर्थी का विवाह के पश्चात नाम सरनेम बदला हो तो काउंसलिंग के समय गजट नोटिफिकेशन प्रस्तुत करें तथा राज्य सरकार में यदि आपके बदले हुए नाम से नियुक्ति हुई हो तो नियुक्ति नियुक्ति पत्र, नियुक्ति पत्र भी प्रस्तुत करें। तो ये देख लेना भाई जिनका भी केस है ये वाला। और नेक्स्ट है, अभ्यर्थी इस अनुभव प्रमाण पत्र को सुरक्षित रखें तथा प्री बीएड परीक्षा में उत्तीर्ण होने पर प्रवेश काउंसलिंग के समय प्रस्तुत करें। प्रवेश काउंसलिंग, जो आपकी काउंसलिंग होगी, ठीक है, तो यहाँ पे अभी इस बार एंट्रेंस तो नहीं हो रहा है आपका, ठीक है, तो जो भी आपकी काउंसलिंग होगी उस टाइम पे आपको ये दिखाना होगा। और अनुभव प्रमाण पत्र मूल हस्ताक्षर किया गया हुआ प्रस्तुत करें, उस पर एकदम मूल हस्ताक्षर आपके होने चाहिए तथा काउंसलिंग के समय नया अनुभव प्रमाण पत्र बनवा कर भी लाएँ, ठीक है, तो आपको फिर नया बनवा के लेके जाना पड़ेगा। पांचवा है, यदि एक से अधिक विद्यालयों में कार्यरत रहे हो तो आप चाहे तो उन सबके अलग-अलग प्रमाण पत्र बनवाकर संकलन करें। ऐसी स्थिति में उपरोक्त प्रारूप की पंक्ति संख्या तीन में लगातार शब्द के स्थान पर विद्यालय छोड़ने के दिनांक भी लिखें, ठीक है। तो अगर आपने ज़्यादा एक से ज़्यादा स्कूल में पढ़ाया है तो प्रारूप की पंक्ति तीन, जो यहाँ पे पंक्ति तीन है, तीसरी पंक्ति, पहली, दूसरी, तीसरी, दिनांक लिखा ना, दिनांक से, और यहाँ पर लिखा हुआ है दिनांक से आप डेट डालेंगे कब से, लगातार शब्द के स्थान पर, तो लगातार शब्द को मतलब के स्थान पर यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि कब से कब तक, ठीक है, डेट डाल सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद हमारा है छठा, जो कि हमारा लास्ट है इसमें, कि शिक्षक को स्वयं विद्यालय प्रधान है, जो शिक्षक स्वयं विद्यालय प्रधान है वे अपने जो पीओ वगैरह होते हैं उनसे वो साइन करवाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको होप आपके डाउट्स क्लियर हो गया और इसी तरीके से आपको जो है अपना फॉर्मेट जो है शिक्षण अनुभव प्रमाण पत्र आपको जो है बनवा के अपलोड करना है और लेकर भी जाना है। So thank you so much everyone, hope आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए हैं। कुछ रहता है तो आप लोग मुझे कमेंट कर देना। Thank you.